हेले स्टूरेंट्स वेल्टम टुपीव अगएड मी मैं चारवत्वाल आज की वीडियो में आप लोगों को पढ़ाने वाली हूं हिंदी की इतिहास के बारे में जानेंगे कि हिंदी का इतिहास कैसा गहा और आज तक का जो इसका सफर था वो कैसा था तो चलिए वीडियो के लावा मैं आप लोगों को बतातू कि आज का जो टॉपिक है हिंदी की इतिहासिक पेस्ट दूनी यह टॉपिक एक्जाम की देश्टी से बहुत जादा इंपॉर्टन्ट है आप किसी भी तरीके के एक्जाम की तयारी कर रही है ठीके चाहे वो टैक है सी टैक है पी एट है या फेक आपका पेस्टेंट्रेंस है यह जो टॉपिक है इससे दो से तीन कोर्शन आ ही जाते हैं ठीके तो आज के इस टॉपिक को हम अच्छे से समखेंगे और बाकी आपको कोई भी कंशूसन होती है तो आप कमेंट पॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं हाले में जि इस तरह से कोई भी व्यक्ति है उसका एक परिवार होता है उसी तरह हम भाशा का भी एक परिवार होता है तो हम यहां पे भाशा के परिवार के बारे में जानेंगे किस के बारे में जानेंगे हम भाशा परिवार के बारे में अब क्योंकि यहां पे हम भारत में गहते हैं ठ भागत के भाशा परिवार के बारे में, ठीक है, किसके बाले में, भागत के भाशा परिवार के बारे में, तो भागत का जो भाशा परिवार है, उसका नाम क्या है, भारत के भाशा परिवार का नाम है, भारूपिये, भाशा परिवार, ये भारत के भाशा परिवार का नाम है दूसरा कॉन सा आता है दूसरा आता है द्लेन भाशा परिवार भाशा परिवार भागत में जो परिवार बटे हुए है वो दो भागों में बटे हुए है आरे भाशा परिवार और द्लेन भाशा परिवार अब दोनों में क्या आंता है आरे भाशा परिवार जो है यह कहां बोला जाता है उत्तर भा हैं और डवन भाशा परिभार कहां बोला जाता है दक्षन भागत में मतलब भारत का department कि पोली जाती है दवन भाशा परिवार के अलगत आने वाल या पूली जाती鉄塔 उत्तर भारत में संपुर्ण उत्तर भारत में आरे भाषा परिवार की बोलिया बोली जाती है ठीक है अब यहां पे पहले हम द्रविन भाषा परिवार के बारे में देख लेते हैं क्योंकि इसके बागे में mostly questions नहीं आते हैं कुछ question आते हैं एक या दो question वह मैं आपको बता दूंगी अभी कौन से question आते हैं हम अगर मुख्य उपस जो पुरा ध्यान केंदेत रहेगा वो आरे भाषा परिवार पर रहेगा क्योंकि आरे भाषा परिवार से ही मुख्य उपसे प्रशन पुछे जाते हैं ठीक है तो तमि किगाती है तेरुगर कनन और मल्या ठीक है भाषाय और भी है लेकिन मुख्य उपसे बोले जाने वाली जो भाषाय है वो ये चाल भाषाय है ठीक है जो कि तिरुण भाषा परिवार कें दगत आती है अब यहां पे जो सबसे ज़ादा बोली जाने वाली बोली है वो है तमिल ठीक है तमिल भाशा सबसे ज़ादा बोली जाती है दक्षन भागत में सबसे ज़ादा जो संख्या है तमिल बोलने वाले लोगों की है अब आगा मुख्य जो ध्यान नएगा, केंदे जो हमारा है वो है आरे भाशा परिवार, ठीक है? इससे ही जाता तरकोशन आते हैं, आरे भाशा परिवार में देखिए, अभी हमने यह जाना, यह उत्तर भागत में बोली जाती है, ठीक है? अब आरे भाशा जो परिवार है, इसकी जो सबसे प्राचिंतम बोली है, ठीक है? सबसे पुरानी भाशा जो बोली जाती थी, वो कौनसी भाशा बोली जाती थी? संस्क्रेट भाशा, ठीक है? यह माना जाता है कि जब भारत में, भारत के उत्री छेत में आरे आय थी, ठीक है? सबसे पहले आरे जब भारत आय तो लगभग वो 3500 वर्ष पुराना है, कितना पुराना है? 3500 वर्ष पुराना है, 3500 वर्ष पुराना इतिहास हमारा संस्कित का गाहा है थीक हैं? अब इस समय पे तो हम ऐसा नहीं है, कि संस्क Fish भाशा बोलते हैं थीक है? एसा तो नहीं है कि हम उत्तर भारत में संस्क Fish भाशा का प्योग करते हैं ना बहुती हुर ना आप भोलते हैं तो इस समय जो संस्क ItShubhasa का स्थान या है वो किसने ले लिया है? वक्तमान हिंदी ने संस्क्रित का इस्थान ले लिया है अब यह जो संस्क्रित का सफर शुरू होता है और हिंदी तक बहुचता है यह संस्क्रित से लेके हिंदी तक का जो हमारा पूरा सफर रहेगा साढ़े तीन सो वर्ष का इतिहास यह हम यहाँ पर जानेंगे ठीक है अच्छा यहाँ पर एक पॉइंट आपको और बताती हूं कि जो संस्केत भाषा ता यूद था ठीक है संस्केत भाषा का जिस समय पर संस्केत भाषा बोली जाती थी तो उस समय को एक नाम से जाना जाता किस नाम से जाना जाता था उसे कहा जाता था संस्केत भाषा का यूग ठीक है संस्क्रित भाषा का यूग जिस समय पर संस्केत भाषा बोली जाती थी ठीक है तो यह एक अध्यनाम है बाकि इसे किस समय बोले जाता था प्राचेन भार के आगे भाषा का यूग था उस समय प्राचीन भारते आगे भाशा यूग को ही तूसरे नाम से जानते हैं जसे क्या कहते हैं संस्क्यप भाशा का यूग तो यह चीज आपको दिहानक नहीं हैं बाकिए हम यहां पे जो 3500 वैशों का समय हैं Sanskrit से लेके Hindi में परिवतन जो आया है उसके बारे में हम आज जानेंगी तो चलिए आगे लेकते हैं देखें अब हम आजे भाषा परिवार के बारे में बात कर रेते हैं ठीक है आभी तक मेनाथ को क्या पताया था? कि आरे भाशा परिवार कहा बोला जाता है और इसकी जो प्राचीनतम भाशा थी वो क्या थी संस्कित थी और अब जो इस समय बोली जाती है वो कौन सी भाशा है हिंदी है ठीक है अब यहाँ पे हम देखते हैं कि आरे भाशा परिवार को भी तीन भागों में बाटा गया है क् तो यहां पर हम यह देखेंगे कि कितने भागुमें बटी है, तीन भागुमें बटी है, ठीक है? तीन भागुमें से बाट रहे है, कौन कौन सी? प्राचीन, भागुमें, आरे भाशा, ठीक है? दूसरी है, मथ्यकाली, भाड़ती है, आरे भाशा, तीसरी है हमागी, अधुनीक, भाड़ती है, आरे भाशा है, ठीक है? तीन भागुमें बटाजित हो गए, आप यहाँ पे इनकी कौन कौन सी बोली गही, ठीक है? यहाँ कौन कौन सी भाशा है गही, तो प्राचीन भाड़ती है, आगे भाशा को मैंने आपको क्या बताया? कि संस्क्रित भाशा का युल भी कहा जाता था ठीक है? अब यहाँ पे इसकी जो भाशा थी, कौन सी थी? संस्क्रित भाशा थी, कौन सी भाशा थी? संस्क्रित भाशा थी, प्राचीन भाड़ती है, आगे भाशा के अंतरगत कौन सी भाशा आती है? संस्क्रित भाशा आती है, अब यहाँ पे संस्क्रित भाशा के भी दो भाग थे, कौन-कौन से थे, वैदिक संस्क्रित और लॉकिक संस्क्रित, आप वीडियो के साथ साथ ही नोट करते गई हैं और साथ ही समझते गई हैं, ठीक है, प्राचीर आगे भाषाओ का जो समय माना गया, यानि कि संस्क्रित का जो पूरा समय माना गया, वो पंध्ला सो इसा पुर्व से माना गया, काफी मद्भेद हैं इस पे, ठीक है, लेकिन फिर भी जो सग्व मानने गुप से एक समय माना गया, वो पंध्ला सो इसा पुर्व से लेके, पान सो इसा पुर्व तक का समय माना गया ठीक है इस इसको आपको रियानग नहीं और इस्वी नहीं है इसा पूर्व है पंध्रा सो इसा पूर्व से लेखे 500 इसा पूर्व तक का जो समय था वो संस्केत भाषा का समय माना गया यानि कि पैठीन भार के अलो भाषाओं का समय माना गया आप यहां पे जब दो फागों में विभाजित होता है वैदिक संस्कित और लोकिक संस्कित तो इनका समय भी विभाजित हुआ ठीक है? वैदिक संस्कित का जो समय रहा पंधरा सो इसा पूर्वु से लेकर ये रहा एक हजार इसा पूर्वु तक ठीक है? एक हजार इसा पूर दुरू से लेकर पांसो इसा पुपत का रहा है यानि की लगभग पांसो वाइशो का जो समय था वो एक भाषा का रहा ठीक है तो वैदिक संस्क्रिट जैसा की नाम से पता चलता है वेदों की भाषा इसमें मुख्य उप से वेद लिखे गए उपनिशन लिखे गए ठीक है औ और लौकिक संस्क्रिट जैसे की नाम से पता चलता है लोग की भाषा ठीक है यानि की जन समानी की भाषा यह रही और इसमें क्या लिखे गए महाकाव्य लिखे गए पुरान लिखे गए ठीक है और कालितास जी में जो गचनाय की है वो भी लौकिक संस्क्रिट में की है बा है समय तक गहा कौन सी भाशा छी है वयदिक संस्केट और फ्लॉकिक संस्केट ठीक ей अब यहां पर आते हैं हम मथेकाली ना खदते भाशाऊ का समय गहा यह गहा 500 ईसा पूर्वु से लेकर इसका जो समय था एक हजार इसवी ठीक है अब यहां पे दीखेगा 500 ईसा पूर्वु से स्टार्ट होके यह कहां तक जा रहा है यहां पे दीखेगा इसवी है यहां इसा पूर्वु है अब यहां पे जिस तक हासे यहां प्राचिन भारते आगे भाशाव में मुख्य बोली गौन सी थी संस्कृति यहाँ पे मध्यकालिग जो मध्यकालिग भारते आगे भाशाए हैं इसकी मुख्य बोली कौन सी गही? इसके मुख्य बोली गहीdern पाली और प्राकर्ट, कौन सी गही? पाली और पाकर्ट, ठीक है? इन दोनों को समय के साथ बाटा गया है ठीक है पाली भाषा जो थी इसका समय क्या था पांसो इसा पुर्व से इसका समय शुरू होता है ठीक है और इसका समय कब तक रहा एक इस्वी तक कब तक रहा एक इस्वी तक का यानि इस पांसो वक्षो का समय पाली भाषा का रहा उसके बाल आती है प्राकर्थ भाषा प्रा प्राकर्थ भाशा का गहा, प्राकर्थ भाशा का गहा, पाली भाशा में किस के गचना की गई, पाली भाशा की जो गचनाय है, वो काउंसी है, महात्मा बुद्ध के जो गचन दिये गई, महात्मा बुद्ध की जो बाते कही गई, उन्होंने जो भी गचन दिये, उन्हें जि जैन साहिथते लिखा गया, जिस तरह आलि भाषा में बहुत साहिथा गया ये ये प्राकlt भाषा में जैन साहिते लिखा गया थीक है तो अब हम ज हम जब इसकी लीड़ से गचनाई पड़ेंगे की कौन से गचनाई किस-किस समय में कौन कहनी कचनाई मुख्य रई ल जी और अभघणा वो 1020 से शुरुवात होती है इसकी ठीके 1020 से देखें अब तक जो समय चल रहा है वो आधुनिक भारतिया आरे भाशाहों का समय ठीक है, इसमें जो मुख्य गूप से भाशा आये रही, ठीक है, वो क्या होई अपभ्रंश भाशा आई, अपभ्रंश और अभःट, कौन सी भाशा आई, अपभ्रंश भाशा आई, और अभःट भाशा आई, लेकिन मुख्य गूप से इसमें अपभ्रंश की बात की जाते है जब हम अभी इसमें clearly समझेंगे तब ही मैं अफ़ट के बागे में आपको बताऊंगे लेकिन मुख्य गूप से अप भ्रेंश भाशा आई अप भ्रेंश भाशा के बहुत से ब्रेद हुए ठीक है हम हिंदी भाशा को किस लिपी में लिखते हैं ये भी एक कोशन आ जाता है हिंदी भाशा को हम कौन सी लिपी में लिखते हैं देवनाद की लिपी में लिखते हैं इस चीज को याद अखेगा और मुजली आप लोगों को सभी को बता हुआ कि हम हिंदी भाषा को देवनाद की लिपी में लिखते हैं एक कोशन ये भी आजाता है कि संस्क्रिद भाषा कौन सी लिपी में लिखी जाती थी तो संस्क्रिद भाषा लिखने में हम ब्रहमी लिपी का प्रियोग करते हैं सपर है ठीक है पहल से ब्रह्मी लिपी भी बागर और से यहां लिए से नायों लिखी जाकिती थी जैसे कि हिंदी लिखी जाती है नजुसके भाषा लिखने में हम कौनसी प्रियोमें ब्राह्मी निपी का प्रयोग करते हैं ठीक है अब यहां पे आपको समय बता चल गया कौन कौन सा समय इतना कितना समय गहा ठीक है प्राचीन भार्तिया आगे भाषाओ का समय ठीक है जिसकी मुख्य भाषा संस्केत है और इसे दो भागोट में बाठा गया वहलोग भाषा समय इसल गया प्राचार्त मत्य जिसके मुख्ये जो भाषा रही वो अभ्ध्रश भाषा थी जिसके कई भेद हुए और उन भेदों में से ही एक भेद है हिंदी जोगी अभी बोली जाती है तो हम जब अभ्ध्रश के बागे में पढ़ेंगी सागे भेद में आपको बताऊंगी तब हम हिंदी के जनुन तक पहुचेंगे एक और चीज मुझे बतानी है कई बाग बच्चे इस चीज के निये कि प्राकर्थ यहां पे आपको कई बुक्स में ऐसा देखने की नहीं मिला होगा पैथम प्राकर्थ दुद्य प्याकर्थ और तिद्य प्राकर्थ ठीक है तो यहां पे उसके बाद आपको बच्चिलित होई तो उसे एक अपना खास दर्जा दिया गया जिसकी वजह से प्राचेंग भारते आरे भाषा को प्राकर्थ मध्य गालें भारते आरे भाषा को दुद्य प्राकर्थ और आधूनेग भारते आरे भाषा को तिद्य प्राकर्थ के नाम से जाना जाता है ठी वाकि कोई भी चेंजिस नहीं है बस कुछ बुक्स में हमें मिलता है देखने के नहीं और फेव हम कंफ्यूज होते हैं तो इसने ही मने आपको बता दिया बाकि ऐसी कोई बात नहीं है आप इसी तरह से अच्छे से याद कीजिएगा प्राचिंग भारते आगे भाशा मतेकाली आधुनिक भारते आगे भाशा और आधुनिक भारते आगे भाशा साथ ही इनके समय को याप कीजिए ठीक है यह जो आज का टॉपिक है यह आज का टॉपिक आपका यूजी पीजिस सभी के निये इक्पॉर्टन है ठीक है तो अच्छे से समझेगा बाकि कोई भी अगर कुछ भी ऐसा है जो आप लोगों को समझना आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं पूस सकते हैं उसके अलावा अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना पुली थ क exemplo को सब्सक्राइब करें